Hello everyone, this is Harsh and welcome back to another video from Concepts of Biology. So guys, आज का जो हमारा डिस्कशन टॉपिक है वो है transport of substances across plasma membrane. PM यानी plasma membrane, ठीक है। तो plasma membrane के अक्रॉस सब्सटेंसेस का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है, ठीक है, क्या चीज़ें कैसे अंदर जाती हैं बाहर आती हैं, है ना, इन चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। हमने अपने आखिरी प्रीवियस क्लास में, प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या देखा था, अ, हमने पढ़ा था plasma membrane को, ठीक है। plasma membrane के डिफरेंट मॉडल्स को देखा, जहाँ यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल को देखा, वहाँ हमने सैंडविच मॉडल को देखा, साथ ही साथ मोस्ट एक्सेप्टेड मोस्ट रिसेंट जो हमारा मॉडल है फ्लूइड मोज़ाइक मॉडल, उसको डिस्कस किया। इन सब चीज़ों को हमने वहाँ डिटेल में देखा था। हमने ये देखा कि जो plasma membrane का जो मेन टास्क है, ठीक है, जो मेन रोल है वो है सब्सटा-, सब्सटेंसेस का ट्रांसपोर्ट करना, कौन से सब्सटेंसेस अंदर सेल में आएंगे, कौन से सब्सटेंस बाहर जाएंगे, है ना, इन सब चीज़ों को नियंत्रित करना, ठीक है। तो आज हम उसी को पढ़ने वाले हैं, ओके। लेकिन आगे चलने से पहले हम थोड़ा इस चीज़ को जान लेते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत क्यों है, ठीक है। तो देखो, ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत सेल के, सेल को इसलिए है ताकि सेल के अंदर जो भी लाइफ एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वाइटल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वो ठीक ढंग से कैरी ऑन हो सके, वो सुचारू रूप से चल सके, है ना। सेल को चलाने के लिए सेल को कुछ चीज़ों की ज़रूरत है, फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन की, है ना, मिनरल सॉल्ट्स की, न्यूट्रिएंट्स की। तो इन सब चीज़ों का क्या है, इन सब चीज़ों को सेल के अंदर आना बहुत ज़रूरी है, तभी तो हो, तभी तो सेल काम कर पाएगा, है ना। और कुछ वेस्ट उसी, उसी के साथ ही कुछ वेस्ट का भी तो बाहर निकलना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल अमोनिया हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, है ना, ये हार्मफुल गैस है, ओके। तो कुछ वेस्ट का भी बाहर निकलना ज़रूरी है और कुछ चीज़ों का अंदर आना भी ज़रूरी है, ठीक है। इसलिए हमें ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत है। तो I hope कि ये चीज़ आपको समझ आई होगी, ओके। तो चलिए अब हम अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। तो देखो, जो plasma membrane में ट्रांसपोर्टेशन है वो दो तरीके से हुआ करती है। एक तो हो गया paasivetransport, दूसरा हो गया activetransport। पैसिव मतलब होता है निष्क्रिय, ठीक है। तो इस तरह के ट्रांसपोर्टेशन में सेल को एनर्जी खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। देखो यहाँ मैंने लिख रखा है do not require energy. यदि कोई सब्सटेंस पैसिवली ट्रांसपोर्ट होगा तो उसमें एनर्जी नहीं लगानी पड़ेगी सेल को, ओके। और ये कैसे होता है, always occur along concentration gradient, ठीक है। ये हमेशा कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अलोंग हुआ करती है, यानी चीज़ें हमेशा किधर से किधर मूव करेंगी, अपने ज़्यादा से, अपने हायर कंसंट्रेशन से अपने लोअर कंसंट्रेशन की ओर मूव करेंगी, अपने ज़्यादा से अपनी कम की ओर मूव करेंगी, है ना, ओके।
चलो अब देखते हैं ये कि, किस किस टाइप का है, किस तरह से हुआ करती है। देखो एक तो हो गया हमारा डिफ्यूज़न, ओके। अब देखो डिफ्यूज़न दो तरीके यहाँ मैंने डिफ्यूज़न के लिख रखे हैं, ठीक है, सिंपल डिफ्यूज़न और फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न, ठीक है। अब देखो डिफ्यूज़न क्या है, डिफ्यूज़न अभी अभी मैंने बताया ये एक पैसिव ट्रांसपोर्ट का टाइप है, ठीक है, इसमें कोई एनर्जी खर्च नहीं हो रही है, ठीक है, अपनी चीज़ें अपने हायर कंसंट्रेशन से अपने लोअर कंसंट्रेशन की ओर मूव कर रही हैं, ठीक है। तो एक हो गया हमारा सिंपल डिफ्यूज़न, एक है फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न, ये भी डिफ्यूज़न ही है, ठीक है, लेकिन इसमें किसी चीज़ की हेल्प लेनी पड़ रही है, ठीक है। तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न में अब देखो एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, सिंपल डिफ्यूज़न जो है वो हमा-, हमारी बॉडी में न्यूट्रल सॉल्यूट्स जो होते हैं वो सिंपल डिफ्यूज़न के थ्रू मूव किया करते हैं, ओके। और कुछ जो, जो चीज़ें हैं जो फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न के थ्रू मूव किया करती हैं, तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न में क्या ज़रूरत होती है, प्रोटीन्स की ज़रूरत होती है, कैरियर प्रोटीन्स, ठीक है। इस तरह के डिफ्यूज़न में कैरियर प्रोटीन हेल्प करते हैं, इस बात का ध्यान रखना, ओके, राइट। चलो अब एक है देखो इधर मैंने लिख रखा है ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस क्या है, it is a special type of diffusion. ये भी डिफ्यूज़न ही है जहाँ पे केवल वाटर मॉलिक्यूल्स ही मूव कर सकते हैं, ठीक है, in which water molecules are the only molecules which can move, ठीक है, विच कैन बी ट्रांसपोर्टेड, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि यदि वाटर मॉलिक्यूल की मूव, वाटर मॉलिक्यूल का ट्रांसपोर्टेशन या मूवमेंट हो रहा है तो वहाँ, वहाँ हम टर्म जो यूज़ करेंगे वो ऑस्मोसिस यूज़ करेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना, ओके। चलो अभी मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू दिखाता हूँ कि ये कैसे हुआ कर रही है। अभी अभी हमने पढ़ा ना हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन चीज़ें जा, जा रही हैं, ठीक है, उसे हम देखते हैं, ओके। चलो देखो मैंने यहाँ पे एक ऐसा समझो कि बहुत हाई स्लोप जैसा बना रखा है, ठीक है, पहाड़ जैसा बना रखा है, ठीक है। अब क्या है कि देखो अब मैं तुम्हें यहाँ पे बैठाता हूँ, ठीक है, मैं, मैंने तुम्हें बोला यहाँ से स्लाइड करो, ठीक है, इस जगह पे बैठो और स्लाइड करो। तो जब आप यहाँ से बैठ के स्लाइड करोगे तो आपको एनर्जी लगानी पड़ेगी क्या? नहीं लगानी पड़ेगी, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ से बैठ के स्लाइड करने को बोलता हूँ तो एनर्जी नहीं लगानी पड़ेगी, है ना। अब कोई इसमें फ्रिक्शन का कॉन्सेप्ट मत लगाने लगना कि सर फ्रिक्शन लगेगा या कुछ और लगेगा, है ना, ठीक है, हम उसे डिस्कस नहीं कर रहे हैं, यहाँ हम सिंपली समझने की कोशिश कर रहे हैं, ओके। एक्टिव, अ, पैसिव ट्रांसपोर्ट को हम यहाँ देख रहे हैं, राइट, ओके। तो क्या होता है कि आपने, आप ऐसे भी फिसल के उतर सकते हो। अब मैं यहाँ पे आपको एक साइकिल पे बैठा दूँ, ठीक है, देखो यहाँ मैंने फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न की अगर बात करूँ तो मैं आपको एक साइकिल पे बैठा दूँ जो आपको फैसिलिटेट करेगा, और मैं आपको बोलूँ कि आप अपने हाथ ब्रेक्स पर से हटा लो और चुपचाप साइकिल पे बैठो और पकड़े रहो, तो देखोगे कि साइकिल खुद ब खुद नीचे ढलने लगी, उसमें भी एनर्जी नहीं लगानी पड़ी, ठीक है। तो डिफ्यूज़न में एक बात हमेशा ध्यान रखना है, एनर्जी नहीं लगानी पड़ेगी, ठीक है।
अब next type of transportation system हमारा क्या है, activetransport. तो देखो एक्टिव का मतलब होता है सक्रिय, ठीक है। तो इस तरह के ट्रांसपोर्टेशन में जब सेल किसी, किसी सब्सटेंस को एक्टिवली ट्रांसपोर्ट करेगी तो वहाँ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, रिक्वायर्स एनर्जी। क्यों? क्योंकि ये कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट होगी, ठीक है, राइट। इस चीज़ का ध्यान रखना है। और इसके एग्जाम्पल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल्स को याद रखना है। कई बार एग्जाम में डायरेक्टली एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं, ठीक है, इसलिए एग्जाम्पल्स का ध्यान रखना। तो पहला एग्जाम्पल क्या है, सोडियम पोटेशियम पंप, ठीक है। तो इसे आपको ध्यान रखना, ये एक activetransport का एग्जाम्पल है, इसमें एनर्जी का एक्सपेंडिचर हुआ करता है, ठीक है। गाइज यहाँ हम सोडियम पोटेशियम पंप को डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहे हैं, वरना पूरी की पूरी एक अलग से वीडियो बनानी पड़ेगी। अगर इस पर आपको, अम, डिटेल में वीडियो चाहिए तो let me know in the comment box, ठीक है, मैं इस पर एक वीडियो बना दूंगा, राइट, ओके। चलो दूसरा हमारा क्या है, देखो एग्जांपल इंडोसाइटोसिस। इंडो का मतलब होता है चीज़ों को अंदर, ठीक है, अंदर की ओर, ठीक है। तो देखो इंडोसाइटोसिस दो तरीके से हुआ करती है, ठीक है, यानी चीज़ें जो सेल हैं वो सेल में हम जो चीज़ों को वो दो तरीके से अंदर ले रही है, ठीक है। एक तो हो गया फैगोसाइटोसिस। अब देखो फैगोसाइटोसिस में क्या है, जो भी पार्टिकल लाइक सब्सटेंस है, सॉलिड सब्सटेंसेस हैं, उनको अंदर इंजल्फ किया जाता है, है ना। फॉर एग्जांपल फैगोसाइटोसिस कौन से सेल हमारी क्या करती है, तो डब्ल्यू बी सी, मैक्रोफेजेस, ठीक है, दीज आर फैगोसाइटिक सेल्स, है ना। अब देखो एक हो गया पिनोसाइटोसिस, ठीक है। अब इसे हम सेलुलर ड्रिंकिंग कहते हैं, ठीक है। जिस तरह से हम फैगोसाइटोसिस को सेलुलर ईटिंग भी कह दिया करते हैं, क्योंकि यहाँ पे सेल सॉलिड पार्टिकल को अंदर ले रही है, है ना। उसी तरह से जब स-, जो सेल है लिक्विड फॉर्म में चीज़ों को अंदर लिया करेगी तो उसे हम पिनोसाइटोसिस कह देंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सेलुलर ड्रिंकिंग है पिनोसाइटोसिस, ये सेलुलर ईटिंग है फैगोसाइटोसिस। ओके गाइस, अब देखो एक है एक्सोसाइटोसिस, ठीक है, इसको हम सेल वॉमिटिंग भी कहते हैं। वॉमिटिंग से, से ही पता चल रहा है कि यहाँ चीज़ों को बाहर निकाला जा रहा है, सेल से चीज़ें बाहर निकल रही हैं, एक्सक्रीट हो रही हैं, है ना। सो आई होप गाइस कि, अ, ये वीडियो आपको, अ, पसंद आई होगी। अगर आपको, अ, बातें समझ में आई हैं तो मैं, अ, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Will see you in the next video. Thank you for watching.